ଆଜିଠୁ ବିଜେପିର ଦୁଇଦିନିଆ ପରିବର୍ଦ୍ଧିତ ରାଜ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟକାରିଣୀ ବୈଠକ। ଏଥିପାଇଁ ଓଡ଼ିଶା ଗସ୍ତରେ ଆସୁଛନ୍ତି ବିଜେପି ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ତଥା କେନ୍ଦ୍ର ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଜେପି ନଡ୍ଡା। ପୁରୀର ବଳିଆ ପଣ୍ଡାସ୍ଥିତ ଏକ ହୋଟେଲଠାରେ ବୈଠକ ହେବ। ରାଜ୍ୟରେ ବିଜେପି ସରକାର ଗଠନ ପରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ରାଜ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟକାରିଣୀ ବୈଠକ ବସିବାକୁ ଯାଉଛି। ଆଜି ସକାଳ ସାଢ଼େ ଦଶରେ ପଦାଧିକାରୀଙ୍କର ବୈଠକ ହେବ। ଅପରାହ୍ନ ସାଢ଼େ ଦୁଇଟାରେ କାର୍ଯ୍ୟକାରିଣୀ ବୈଠକକୁ ଉଦ୍ଘାଟନ କରିବେ ଜେପି ନଡ୍ଡା। ଏହା କୋଡ଼ିଏ ତାରିଖ ସନ୍ଧ୍ୟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଚାଲିବ। ବୈଠକରେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସମେତ ସବୁ ମନ୍ତ୍ରୀ, ସାଂସଦ, ବିଧାୟକ, କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଆଦି ଉପସ୍ଥିତ ରହିବେ। ବୈଠକରେ ରାଜନୈତିକ ପରିସ୍ଥିତି, ସାମ୍ପ୍ରତିକ ସରକାର ଜନକଲ୍ୟାଣକାରୀ ଯୋଜନା ଏସବୁ ବିଷୟରେ ଚର୍ଚ୍ଚା ହେବ। ଏଥିସହିତ ଆଗାମୀ ରଣନୀତି ମଧ୍ୟ ଏ ବୈଠକରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯିବ। ନିର୍ବାଚନ ବେଳେ ବିଜେପି ଶହେ ବାଇଶଟି ସିଟ୍ରେ ବିଧାନସଭାରେ ଆଗରେ ଥିଲା ଏବଂ ଏହା କେମିତି ଆଗାମୀ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ବଳବତ୍ତର ରହିପାରିବ ତାକୁ ବିଜେପି ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇଛି। କାର୍ଯ୍ୟକାରିଣୀ ବୈଠକରେ ଏସବୁ ପ୍ରସଙ୍ଗକୁ ନେଇକି ଆଲୋଚନା କରାଯିବ ଏବଂ ଗୁରୁମନ୍ତ୍ର ଦେବେ, ଯେଉଁମାନେ କର୍ମୀ ଆସିବେ ତାଙ୍କୁ ଗୁରୁମନ୍ତ୍ର ଦିଆଯିବ। ଦଳର ଶୀର୍ଷ ନେତା ଗୁରୁମନ୍ତ୍ର ଦେବେ, ରଣନୀତି ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବେ। ଆଗାମୀ ସମୟରେ ଦଳ କେମିତି ଆଗକୁ ଯିବ ତାକୁ ନେଇ ଆଲୋଚନା ହେବ। ଏହାକୁ ନେଇ ପ୍ରଭାରୀ ବିଜୟପାଲ ସିଂ ତୋମାରଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିଛନ୍ତି ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ଦେବାଶିଷ।
ଏଇ ରାଜ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟକାରିଣୀରେ କ'ଣ ରହିବ ଏଜେଣ୍ଡା ସେ ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ବିଜେପି ରାଜ୍ୟ प्रभारी विजयपाल सिंह तोमर, तांको सहित सीधासଳଖ आलोचना करवा। सर जी, देखा जाए तो सरकार हो चुका है, अब दायित्व भी बढ़ चुका है और राज्य कार्यकारिणी हो रहा है, तो इसमें क्या एजेंडा रहेगा?
तो हम आगे बढ़ रहे हैं संकल्प पत्र को लेकर के, और ये सब विषय हमारी चुनावों के कार्यों की समीक्षा 111 विधानसभाओं में हमने लीड किया है लोकसभा चुनाव में। ये यहाँ की जनता का आशीर्वाद है, उस जनता को भी धन्यवाद देना है।
देखा जाए तो ये तो रही सरकार की बात। सरकार में आप जो जो प्रतिश्रुति बा जो चुनावी प्रतिश्रुति देकर आए हैं वो सब पूरा करेंगे, मगर संगठन की बात करें तो संगठन को कैसे और से और मजबूत किया जा सकता है, इसलिए उस उस विषय में कुछ आलोचना हो सकता है क्या कार्यकारिणी में?
निश्चित रूप से हमारा संगठन बहुत अच्छा काम किया है। संगठन के कार्यकर्ताओं ने केंद्र की योजनाओं को, जो पिछली सरकार केंद्र की योजनाओं पर अपने ठप्पे लगाए हुए थी, जनता के सामने उसको एक्सपोज करने का काम किया है। तो संगठन सक्रिय रहे जिस तरह रहा है चुनाव में, इसीलिए तो कार्यकारिणी होती है। कार्यकर्ताओं को कुछ संदेश दिया जाता है, वो संदेश जाएगा इस कार्यकारिणी में।
तो देखा जाए तो बूथ मैनेजमेंट के लिए बीजेपी अपना सब, सबसे अच्छा जो कार्यकारिणी में तो एक एजेंडा प्रस्तुत करता है, तो बूथ मैनेजमेंट और और भी तृणमूल स्तर के स्तर में बीजेपी को संगठित करने के लिए आज कुछ ऐसा एजेंडा, क्या कुछ गुरुमंत्र देने वाले हैं राष्ट्रीय अध्यक्ष?
70% बूथ मैनेजमेंट, बूथ कमेटियां हमारी सत्यापित हुई थी, सही पाई गई थी, और चुनाव आने के बाद चुनाव घोषणा के बाद शत प्रतिशत बूथ पर हमारे कार्यकर्ता सक्रिय थे। वो कार्यकर्ता सक्रिय रहें और जो हमको 111 विधानसभाओं में लीड मिली है, एक लक्ष्य तय हो गया है, वो उसको हम बना के रखें, उन लोगों से संपर्क रखें, ये सब बात यहाँ आने वाली है।
तो देखा जाए तो अब देखा जाए तो आप यहाँ सरकार बना चुके हैं, तो कितने टर्म तक यहाँ सरकार बनाने के लिए आपका इरादा है?
अब 25 अब 25 साल तक यहाँ भारतीय जनता पार्टी का राज रहेगा, उसकी जड़ें गहरी रहेंगी। उस संगठन को मजबूत करने के लिए हम सब लोग यहाँ प्रयास कर रहे हैं।